अब तक जो हमने देखा फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रामीन, आयोडीन, उसमें हमने यह देखा फ्लोरीन का एनामोलस बेहवियर देखा बच्छो, हमने क्या देखा बच्छो, अच्छे से बताओ, हमने फ्लोरीन का एनामोलस बेहवियर देखा, yes or no, उसमें HOF और HF के बारे में हम उसमें यह बताया है, strong, यह सबसे ज़्यादा अच्छा thermally stable है, और strong acid है, हमने दोनों sequence याद रखी, फिर bond dissociation enthalpy वाला point, कि इसमें bond dissociation enthalpy जो है, वो सबसे ज़्यादा किसकी रहती है, HF की रहती है, हमने यह पड़ा, उसके बाद हमने oxygen के साथ देखा, तो उसमें step by step, fluorine का, chlorine का, bromine का और iodine का देखा, fluorine का ही देखा, यह अबे दो ही होते है, O2F2 and OF2, जिसमें यह ज़्यादा जो है, कौन, OF2 ज्यादा thermally stable है, यह unstable है, इसका हम fluorinating agent के लिए use कते है, plutonium को निकालने के लिए, अगर अधराइस plutonium को हम लोग, क्या करें, उसकी impurity निकालने के लिए, उसक कि यहाँ पे CL2O, CLO2, CL206 and CL207 था, हाया न, उसमें हमने यह देखा, यह जो है, pulp, textile और bleaching agent की तरह use होता है, BR के सभी strong oxidizing agent है, लेकिन हो less stable है, thermally हो, less stable है, BR2O, BR2, BR3, मैंने बोला था, BR का plus 6 और plus 4 oxidation state भी देखने को मिलता है, जो कि less stable है आप देख सकते हो, BR2O2 और BR3 सभी less stable है, ओके, यहाँ पे हमने देखा iodine में, iodine में हमारे पास कौन था बच्चो, I2, उसमें बहुत बड़े ही होते हैं, I2O3 और I2O5 दिखते हैं, I2O4, I2O5 and I2O7, उसमें हमें किसको याद रखना था, I2O5 ये carbon monoxide के analysis के लिए use होता है, estimation of carbon monoxide, इतनी चीज ज्याद रखी, फिर हमने halogen के साथ देखा, कि metal के साथ देखा, कि metal के साथ जब MX बनाता है, तब उसकी ionic and covalent characteristics देखी, और inner halides में XX, X-3, X-5 and XX-7, X जो होता है, वो size में बड़ा होता है, और यह छोटा होता है, चोटा होता है, वो negative charge होता है, और बड़ा होता है, और बड सकते हो मुझे, तो यह आपको इस तरह से sequence में याद रखना होता है, चार्ड बना के, अगर चार्ड बना बना यह चार्ड अब पढ़ने बैठ होगे, तब आप बोर हो जाओगे, फिर आपको यह chapter boring लगेगा, जो कि यह है नहीं, example number 7 point हम बात करते हैं, example number हम लोग बात करते कि fluorine जो है, वो shift for shift minus 1 oxidation state exhibits करता है, बाकी जब जो है, chlorine, bromine, iodine, वो जो है, वो सभी plus 1, plus 3, plus 5, plus 7 तक जा सकते हैं, why is it so? ऐसा क्यों बच्चों बताओ, ऐसा क्यों होता है? fluorine जो है, मैं आपको बताना चाहूंगा, fluorine is the most electronegative atom, or it requires only one electron to complete its octet, and that's why fluorine will show only minus 1, where, where chlorine, bromine, iodine with the oxygen and fluorine can show plus 1, plus 3, plus 5, plus 7. और इन सभी के पास d-orbital present होती है, they all have d-orbitals, therefore it can expand through a 7, आएफ 7 क्यों बना पाएगा? एक iodine 7 fluorine के साथ, क्योंकि iodine साइज में बड़ा है, उसके पास d-or f-orbital है, so d-orbital होने की वज़ह से यह सभी exist कर सकते हैं, यह smaller in size, most electronegative, और इसके पास d-orbital नहीं है, है, so that's what, हम क्या बोल सकते हैं, इसको बताओ, यह minus 1 ही रहेगा, in-text question की बात करते हैं, most time भी थाई है, consider the parameters such as a bond dissociation enthalpy, electron gain enthalpy and hydration enthalpy, compare the oxidizing power of F2 and Cl2, F2 and Cl2, देखो, F2 की जो होती है, bond dissociation enthalpy, bond enthalpy जो होती हो, is less, जबकि इसकी जो होती है, bond is more, दूसरी बात, इसका electron EGH जो है, और less negative होता है, इसका EGH जो होता है, more negative होता है, फिर हम बात करें, aqueous hydration enthalpy, की, जो यहाँ फिर फ्लॉरीन इस स्मालर इन साइज, so the hydration enthalpy is more, bond F2, इसकी जो bond dissociation enthalpy हो कम है, लेकें इनकी जो है, वो electron gain enthalpy भी कम है, इसके hydration enthalpy ज्यादा होती है, बच्चों कौन ज्यादा होती है, hydration enthalpy, तो इसकी वज़ा से, फ्लॉरीन इस आ, good oxidizing agent, बात करें हम लोग, bond enthalpy भी, bond enthalpy की बात करें, तो F2 जो है, उसकी लेस होती है, CL2 होती है, अगर हम बात करें, CL2 की value F2 से ज्यादा होती है, और अगर हम लोग बात करें तो, इसकी बात करें हो, आइड़िशन एंथल भी मा के हुआ है, ओके है, आइड़िशन एंथल में क्या होता है, फ्लॉरीन की ज्यादा होती है, प्लॉरीन आपको पता होना चाहिए, फ्लॉरीन इसकी ज्यादा होती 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 है, इसकी ज्याद रखने हैं बाद, सर, कैसे पता चलता है, फ्लॉरीन ज्यादा ऑक्सिदाइजिजिशन एंट है, एक काम करो, फ्लॉरीन और क्लॉरीन की, अब एच्टो के साथ रियक्शन कर रहा हो, लिखा ये, एक लिख दिया बच्चो, लिख दिया, फ्लॉरीन टॉप मोश्ट पर होता है, आपको याद होना चाहिए, आपको याद है ना बच्चो, फ्लॉरीन कहां पर होता है, एक्जेट ली, अब आपको एक बात बताओ, फ्लॉरीन जो होता है, अगर आप उसको पानी में डालोगे न, इस तो गूड ऑक्सिदाइजिंग एजन्ट, एह एच को खीच लेगा, हप प्लस हाफ फोटू कर देगा, लेकिन जब आप दिया प्लॉरीन को पानी के साथ रहे है, पानी में से भी ऑक्सिदाइजिंग लेता है, और यह आप हैपोख्लोराइड बनाता है, एचीज़ आपको यहाद रखने थी, 7.27 देखते हैं, देखते हैं, तो फ्लॉरीन देखते हैं, देखते हैं, को दिखाएगा, 7.28, C is the greatest source of some halogen, comment, सबसे जादा दूसमे नसे लोता है, MgCl2, MgBr2B होता है, Cacl2, Cabr2, तो क्लोरीन, ड्रामीन, आयोडीन, और सबको आपको अच्छे से से में से, सी वाटर में से मिल जाता है, इसलिए हम यह बोल सकते है, it's a huge source of, it's a huge source of, it's a huge source of, allies, okay, चलो, clear, यह सबी थी chemical properties, अब हम बात करने वाले particular compounds पहे, और सबसे पहला compound है, Clurine, okay, सबसे पहला कहों आएगा बताऊ, Clurine, right, short note on a Clurine, तो एक बात बताओ आपको में, Clurine was discovered in a 1774, by Shilu, Shilu नहीं है, यह Shilu है, okay, the action of HCl and MnO2, HCl and MnO2 से क्या हुआ, उने कौन मिला था, Cl2, नेम क्लोरिन किसने रखा था, Davy, इन 1810, Davy नाम का जो scientist था, उन्हों नाम रखा क्लोरिन, जिसका मतलब होता है, क्लोरिन नाम आया है, कहां से आया है, पते आपको, Clurus से आया है, और Clurus का मतलब होता है, Greenish shallow, इसका जो color था, जिसका जो greenish shallow टाइप दिख रहा था, तब उन्होंने इसको क्या नाम दे दिया, Greenish shallow था तो इन्होंने इसको, Clurin नाम दे दिया, Clurus का मतलब होता है, Greenish shallow, और उससी के हिसाब से इन्होंने उसका नाम दे दिया था, Clurin, MnO2 और HCl के सबसे पहला पुराना HCl को MnO2 के साथ जब रियक्शन करवाई, तब Cl2 प्लस MnCl2 प्लस H2O मिला था, तब सबसे पहला HCl2 मिला था, क्लोरिन, बहुत ही इंपोर्टन्ट है यह, बहुत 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 ज्यादा इंपोर्टन्ट है, ओके, श्यालो ओके ज़ाओ, जौलो अब है तब प्रेपरेशन कल देखेंगे अभी सिफ क्लोरीन क्या था, क्लोरस था था, क्लोरीन था, था, क्लोरीन मनो 2 और हल्ट की रेक्शं से ख्लोरीन मिला था बाकि उसके लब च्छल पे इंडस्रीयल करपेरेशन वी अल बागी थिए अल यह विल से नेक्स लेक्ट्च आगे तो